नमस्कार, मैं सारिका श्रीवास्तव, स्वागत है आपका INN24 में। बढ़ते हैं आज की खबरों की ओर। जांजगीर जिला प्रशासन की त्वरित कार्रवाई से जम्मू में बंधक बनाए गए 17 मजदूरों को ईंट भट्टा मालिक के चंगुल से आज मुक्त कराया गया। कलेक्टर श्री जितेंद्र कुमार शुक्ला को वीडियो और पत्र के माध्यम से जम्मू-कश्मीर के मारजाली रजित भाटा में जिले के 6 मजदूर श्रमिक परिवारों को ईंट भट्टा मालिक द्वारा बंधक बनाने की सूचना मिली थी। कलेक्टर ने प्राप्त सूचना पर त्वरित कार्रवाई करते हुए श्रम पदाधिकारी डॉक्टर के के सिंह को तत्काल इन 17 बंधक श्रमिकों को मुक्त करवाने त्वरित कार्रवाई के निर्देश दिए।
श्रम अधिक पदाधिकारी डॉक्टर के सिंह ने बताया कि कलेक्टर के निर्देश पर सूचना मिलते ही व्हाट्सएप के माध्यम से जम्मू-कश्मीर राज्य के असिस्टेंट लेबर कमिश्नर से संपर्क कर श्रमिकों को विधिवत कार्रवाई कर मुक्त कराने का आग्रह किया गया। आग्रह पर वहां के असिस्टेंट लेबर कमिश्नर ने विधिवत कार्रवाई करते हुए जांजगीर-चांपा जिले के ग्राम खोखरा, अड़भार और उदयभाटा के छह मजदूर कविता, लक्ष्मीन, कीर्तिन, रूपा, गंगाराम धनसाय उनके परिवार सहित कुल सत्रह सदस्यों को मुक्त कराकर भोजन तथा गृहग्राम वापसी की टिकट की व्यवस्था कराई गई। श्रमिकों को जम्मू स्टेशन तक छुड़वाया गया। श्रमिकों ने पत्र के माध्यम से अवगत कराया था कि वे 25 अगस्त 2021 को मजदूरी के लिए जम्मू राज्य गए थे। 17 नवंबर को उनका काम वहां समाप्त हो गया था, लेकिन ईटा भट्टा के मालिक ने न ही मजदूरी दी और न ही उन्हें वापस लौटने दिया जा रहा था। साथ ही वहां रहने के लिए खर्च के लिए पैसे भी नहीं मिल रहे थे। उन्होंने ईटा भट्टा मालिक से बंधन से मुक्त कराने के लिए जिला प्रशासन जांजगीर-चांपा के प्रति आभार व्यक्त किया है।